भारत आज डिजिटल इंडिया बनता जा रहा है और यह सब मुम्किन हुआ टेक्नोलोजी से क्योंकि बड़ती टेक्नोलोजी से ही आज भारत के शहर तो क्या गाउं भी स्मार्ट होते जा रहे हैं लेकिन आपको बता दें कि भारत में आज भी ऐसे कई गाउं हैं जहां बिजली तक नहीं पहुँच पाती हैं इन गाउं में लोग आज भी लाल्टेन के सहारे अपना जीवन बिताते हैं लेकिन केरल के रहने वाले दो भाईयों ने एक ऐसा आविशकार करके दिखाया है जिससे पूरे गाउं तक यानि हर घर में बिजली पहुँच सकी है बलकि गाउं के लोग जिंदगी भर तक अपने घर को इस आविशकार के जरिये रोशन कर सकते हैं चलिए बताते हैं आपको कि आखिर इन दोनों भाईयों ने क्या विशकार क्या है केरल के रहने वाले अरुन और अनुप जॉर्ज ने बेहदी कम लागत में एक ऐसी पवन चक्की विक्षित की है जिससे बिजली उत्पन की जा सकती है हैरान करने वाली बात यह है कि इस पवन चक्की के जरिये ना सिर्फ आपके पूरे घर को बिजली मिल सकेगी बलकि इस पवन चक्की से जिंदगी भर आपके घर को रोशने मिल पाएगी ऐसे में यह खोज भारत जैसे देश के लिए काफी मददगार सावित हो सकती है यह पवन चक्की एक पंके के साइस के बराबर है और इस पवन चक्की की कीमत आप जानेंगे तो आप हैरान भी हो जाएंगे बता दें इसकी कीमत मातर 50,000 रुपे है यानि इस चक्की को लेने के लिए आपको 50,000 रुपे खर्च करने होंगे असल में पवंचक्की रोजाना तीन से पांच किलो वाट प्रती घंटा बिजली पैदा करती है इस तरह से देखा जाए तो जीवन भर की बिजली के लिए यह कीमत भी बहुत जादा नहीं है नेक्स रैंट टैक के लिए राशिद अली की रिपोर्ट